नमस्कार भाई और बहनों, भाई और बहनों, मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि अदरक अदरक का पेड़ कैसा होता है और अदरक कैसे उगाया जाता है। सबसे पहले आपने अदरक तो खाया होगा चाय में, एक गांठ सी होती है जिसको हम कूट कर या पीस कर उसमें डालते हैं। कुछ लोग कद्दूकस करके डालते हैं तो चाय में डालते हैं जिससे हमारी चाय का टेस्ट अच्छा हो जाता है। मगर आपको मालूम है कि अदरक जो है हमारे शरीर की बहुत सी बीमारियों को दूर करता है। अदरक कैंसर के मरीजों के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि ये सेल बनाने के काम करता है। अदरक हो गया, लहसुन हो गया और ये बकरी का दूध हो गया, ये सारे ही हमारी कैंसर की बीमारियों के लिए बड़े ही उपयोगी होती हैं। तो मैं आपको ये जो सामने आप पेड़ देख रहे हैं, पत्ती देख रहे हैं, अदरक की पत्ती है। अदरक को अभी बीज दो आप, पाँच छः महीने के बाद इसकी फ़सल तैयार हो जाती है, क्योंकि इसके पेड़ के नीचे गांठ सी बनती है। आप देखोगे, मैं अभी बता रहा हूँ, ये पहाड़ों में पैदा होने वाला अदरक है। पहाड़ों का अदरक जो होता है बहुत ही पौष्टिक, और पहाड़ों में हर चीज़ जो भी उगाई जाती है, यहाँ पर मैं जो चीज़ें दिखाता हूँ, ये चीज़ें जो होती हैं जिसमें हम सिर्फ खाद ही डालते हैं, ना कि यूरिया और चीज़ डालते हैं जिससे इसकी पौष्टिकता में कमी आए। हम क्योंकि देसी चीज़ खाने वाले देसी लोग हैं, इसलिए आपको मैं बता रहा हूँ कि पहाड़ों में रहने वाले लोग कैसे स्वस्थ और कैसे उनकी उम्र ज़्यादा होती है, क्योंकि वो देसी चीज़ें खाते हैं और देसी खाना ही पसंद करते हैं। तो आप इस वीडियो में आपको दिखा रहा हूँ अदरक। यह है अदरक का पेड़ जो आप देख रहे हैं। अदरक के पेड़ के नीचे आप ये देखोगे गांठ बनी है। इस गांठ की किसी भी सब्जी के अंदर डाल दो, दाल हर चीज़ के अंदर डाल दोगे तो ये भी है। ये देखो मैं अभी दिखा रहा हूँ, ये उगी हुई है, गांठ है, ये ज़मीन के अंदर है। आप देख रहे हैं आगे पीछे खाद डाली है। हम कभी ना तो यूरिया यूज़ करते हैं, अंग्रेजी दवाई को भी यूज़ नहीं करते, और कुदरती पानी का यहाँ पर ना कोई पानी का लगाने का साधन होता है पहाड़ों में, बारिश होती है तभी ये फसलें तैयार होती हैं। तो अदरक जो है हमारे शरीर के लिए बहुत ही उपयोगी और बहुत ही महत्वपूर्ण औषधि है जो ये काम करता है, क्योंकि ये कुदरत की दी हुई चीज़ें हैं जो पहाड़ों में लगा दो तो वो किसी वरदान से कम नहीं होती। जैसे आपने नाम सुना है कि पहाड़ों में पैदा होने वाली हर बूटी जो होती है बहुत ही उपयोगी और बहुत ही अच्छी होती है। पहाड़ों का अगर आप पानी भी पी लेते हो तो पानी भी आपको शरीर में दवाई का काम करता है, आपके शरीर की बहुत सी बीमारियों को दूर करता है। तो आपने इस वीडियो में सीखा कि अदरक के क्या क्या फ़ायदे होते हैं हमारे शरीर के लिए और साथ में अदरक किस काम में ज़रूरी होता है। अदरक कैंसर के लिए कैंसर की बीमारी के लिए लड़ने के लिए हमारे शरीर को मजबूत करता है। और ये हम हर सब्ज़ी में हमें ये ज़रूर खाना चाहिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और लोगों को इस चीज़ के बारे में बताएँ। धन्यवाद।